नमस्कार, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं बना रही हूँ मेथी की सूखी सब्जी। ये सब्जी झटपट बनके तैयार भी होती है और खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई रख दी है गैस पे। अभी हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म करेंगे। यहाँ पे मैंने छः हरी मिर्च और दस से ग्यारह लहसुन की कलियों को ऐसे दरदरा सा कूट लिया है। देखिए इस तरह से। तेल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी हम डालेंगे मिर्ची और लहसुन। दो पिंच हींग डालेंगे इस तरह से। इसको हम अच्छे से कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैंने एक जुड़ी मेथी की ली है, उसको अच्छे से साफ करके धो के एक छन्नी में रख दिया था पानी निकलने तक। देखिए इस तरह से। देखिए लहसुन का कलर चेंज हो चुका है। अभी हम डालेंगे मेथी इस तरह से। आप इस तरह से मेथी की सूखी सब्जी बना के देखिए, बहुत ही अच्छी लगती है और झटपट बन के तैयार भी होती है। इसको कुछ टाइम भी नहीं लगता है बनने में। अभी हम इस तरह से मिला लेते हैं एक बार। अभी हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। नमक आपको बहुत ही ध्यान से डालना है क्योंकि सब्जी पकने के बाद बहुत ही कम रह जाती है, इसलिए। और इस तरह से नमक को भी मिला लेते हैं सब्जी में। अभी हम इसी तरह से पकने देंगे सब्जी को। पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है हमने। देखिए सब्जी का ही पानी छूट रहा है। यहाँ पे मैंने लिया है मूंगफली का इस तरह से दरदरा कूटा हुआ पाउडर। मूंगफली को मैंने ड्राई रोस्ट किया और उसका छिलका निकाल के इस तरह से दरदरा सा पाउडर बना के रेडी किया है। देखिए पानी पूरा सूख चुका है। अभी हम डालेंगे मूंगफली का पाउडर, दो बड़े चम्मच डालेंगे। अभी हम इसको मिलाएंगे नहीं, इसी तरह से ढक के रखेंगे दो मिनट के लिए। देखिए लगभग दो मिनट हो चुका है। अभी हम ढक्कन को निकालेंगे और इस तरह से मिला लेते हैं एक बार सब्जी को। और ज़्यादा मिलाना भी नहीं है इस सब्जी को, नहीं तो सब्जी हमारी कड़वी हो जाती है। इससे पहले मैंने मिक्स वेज का पराठा बनाया था, उसका लिंक भी ऊपर आई बटन में दे दूँगी और नीचे भी दे दूँगी। और इसी तरह से झटपट बनने वाली सब्जी अगर आपको पसंद आए होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कीजिए। सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। आप इसे चपाती के साथ या फिर बाजरे की रोटी के साथ भी खा सकते हैं। ज्वार की रोटी के साथ तो बहुत ही अच्छी लगती है ये सब्जी। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।